हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई नेटिंग चैनल चलिए फ्रेंड्स आज एक बहुत ही प्यारी सी लेडीज जो है सॉक्स बनाऊंगी मैं जिससे जो है देखिए ये बाली बूल के साथ मैंने बनाया है ये बूल जो है थोड़ी सी जो है नॉर्मल से मोटी है तो इसमे जो है मैंने यहां पर एक दो तीन चार पानच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरह चौदरा सोला सत्रह अठारा उन्निस बीस एकिस पाइश तैस चौबिस पच्छी चब़िस ताइस थाइस थाइस इन तिस तीस तीस रच्टिस बढ़ तीस तेटिस तेटिस चौतिस 40 41 82 तो यहां पे मैंने जो है इस पे 84 stitches डाले हैं 84 stitches डाले हैं सात नंबर के पैर के लिए सात और आठ नंबर के पैर के लिए यह जो है socks बना रही हम अगर आपने चोटी बनानी है तो यहां पे 4 फंदे, कम डाल लिजी है अगर उससे भी शोटी बनानी है तो और चारफंदे कम डालीजे इस तरीके से आपने इसे बनाना है अगर आपने बड़ी बनानी है तो चारफंदे इससे ज़ादा डालीजे तो मैंने यहाँ पर 84 स्टिचिज डाली है मोटी बूल है तो मोटी स्लाइन यूज कर रही हूं नौ नमबर की स्लाइन है अब देखिए इसमें मैंने जो है 84 स्टिचिज डाल करके इसमें जो है दो चार आठ दस लाइनों का हमने बॉर्डर बनाना है इस तरह से आठ दस लाइने बना ली एक तरह से अब इसमें दिखिए ये वाले पहले वाले फंदे तो मैं ओड़्टे बनूगी इस तरह से ये पहले फंदे जो है वो ओड़्टे बनूगी देखिए फ्रेंट्स चौबवी फंदे हमने यहां पर उल्टे उल्टे बुन लिए अब जिखिए यहां पर एक जो है इस तरह का मारकर लगा लीजिए चाहे आप बना लीजिए इस तरह से आप यहां पर एक मारकर लगा लीजिए और यहां से हम डिजाइन स्टार्ट करेंगे एक फंदा सीधा और एक उल्टा लास्ट के 24 फंदे रहने तक हमने इस तरह से एक सीधा और एक उल्टे का फार्स्ट रो जो है कम्प्लीट करने हैं आफ जो है जो बीच बाले फंदे हैं 24 हम एक साइड पे चौड़ेंगे 24 हम दूसरी साइड में उल्टे उल्टे बनेंगे और जो बीच बाले फंदे हैं फर्स्ट रोस में हम ऐसे बनाएंगे एक सीधा और एक उल्टा इस तर ऐसे आठ और नौ नमबर पैर के लिए जो है साथ और आठ नमबर पैर के लिए ये बहुत ही असानी से आने वारी जो है जुराव है इस तरह से देखे यहां तक हमारा जो है हो गए 24 फंदे हैं यहां पर देखे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ ना दस ग्यारा और यह बारा अब यहां से हम यहां पर देखे यहां तक हम जो है इसे मारकर को लगाएंगे इस मारकर को और यहां से हम जो है अपना उल्टा उल्टा बुनना स्टार्ट करेंगे मतलब कि 24 हमने दूसरी साइड में बुनने हैं 24 दूसरी साइड में बुनने हैं दोनों साइड में 24 फंदे जो हैं उल्टे उल्टे बुनके जितने बीच में फंदे हैं उनमें एक सीधा और एक उल्टे की रोव बनानी है फर्स्ट रोज होगी हमारी वो इस तरीके से आप देखिए आजाईए दूसरी साइड दूसरी साइड में 24 फंदों को हम उल्टा बुनेंगे पहले इस तरह से 24 फंदे उल्टे बुनने के बाद जो बीच बाले फंदे हैं वो कैसे बुनने है वो मैं आपको एक लाइन बता देती हूँ फिर आपने उसी तरीके से जो है बीच बाले फंदे बुनने है फिर मैं आपको पूरी उसकी लेंथ बना करके फिर आगे मिलूंगी देखिए यह होगे हमारे यहां पे 24 फंदे कंप्लीट अब आजाएए इन जो बीच वाले जो फंदे हैं उन्हें हमने कैसे बुनना देखिए उल्टा फंदा तो सिंपल हम उल्टा ही बुनेंगे दोनों साइड से और सीधा फंदा देखिए हम कैसे बुनेंगे यहां से इस तरह से नहीं बुनना है जो नीचे वाला होल है वहां से बुनेंगी इस तरह से फिर उल्टा नॉर्मल फिर जो सीधा फंदा आएगा उसे इस तरह से बुनेंगी फिर उल्टा नॉर्मल फिर जो सीधा है नीचे के होल से बुनना है तो इस तरह से आपने जो है, दूसरी साइड में भी जो सीधा फंदा आएगा इस तरह से बुनना है, उल्टा हमने नॉर्मल बुनना है, दोनों साइड को इसी तरीके से बुनना है, जो हमारा उल्टा और सीधा बुनना है, इस तरीके से, नीचे वाली जो पहली रोग हमने ब इस फंदे को शोड़ देंगे फिर उल्टा नॉर्मल फिर यहां से बुनेंगे फिर उल्टा नॉर्मल फिर यहां से बुनेंगे फिर उल्टा नॉर्मल तो इस तरीके से हमने जो है इन सीधे और उल्टे फंदों की बुनाई करनी है अब देखिए ये मारकर आ गया इसे हम इस साइड में लेके आएंगे और बाकी फंदे हम उल्टे बुन लेंगे अब चाहें तो मारकर रख लिजिए अब आप मारकर को हटा सकते हैं क्योंकि हमें पता चल गया है कहां तक हमारा जो है उल्टा फंदा आएगा वहां तक हमने उल्टा उल्टा बुनके आती हुश सलाई से मारकर हम अटा देंगे एक सलाई में आपको और बना के दिखा देती हूँ इसके बाद जो जो 24 फंदे हैं उन्हें तो हम उल्टा उल्टा बनेंगे सीधी साइड में भी और जो डिजाइन बाले फंदे हैं वो एक बार आपको फिर से बना के दिखा देती हैं अब आज़िए राइट साइड इसमें भी हम इस तरह से इसको बनेंगे यहां तक बोन लेती हैं अब देखिए इस मारकर को हटा देंगे इसे इसे इटा दिया क्योंकि यहां पर हमें पता चल जाएगा कि कहां से हमारा कौन सा डिजाइन चुरू हो रहा देखिए यह सीधा पंदारा इसे इस तरह से नीचे से बनेंगे उल्टा नॉर्मल फिर हुए हमने 18 जब 20 लाइण इस तरह से बना लेनी है जह वं फंदि है उल्टे उन्हें उल्टा बनेंगे और जो बीच बाले जो डिजाइन बाले फंदी हैं नहीं डालेंगे जो जैसा हम दिखना है हमें वैसा ही डालेंगे सीधा फंदार नीचे से बनाएंगे नॉर्मल उल बनाएंगे तो पूरा जो है 18 जब 20 लाइना में पूरी कंप्लीट कर लेती हूं उसके बाद आप से मिलती हूं अब देखिए फ्रेंड्स 18 लाइने हमने जो है 18 सलाइना बनाने के बाद हम जो है सीडी साइड से देखे पहले तो जो फंदे 24 हैं उन्हें हम ओल्टा बनेंगे इस तरीके से फिर हम बंदे जो हैं घटाना शुरू करेंगे तो फंदे घटाएंगे कैसे बो मैं आपको बता देती हूं इस तरह से इस तरह से जो है दो का एक किया पहला फंदा हमने ओल्टा बुन लिया फिर दो का एक करेंगे जो जहां से डिजाइन जो स्टार्ट होता है वहां से हम इस तरह से करेंगे दो का एक फिर नेक्स्ट दो का एक फिर दो का एक तो पूरे जो डिजाइन बाले फंदे हैं वो दो का एक करते हुए हमने यहां पे कम कर ले लास्ट में हमारे पास दो फंदे बचे हैं तो इनने भी दो का एक कर लेंगे देखें हमारे फंदे जो हैं काफी ज़्यादा कम ह हो गए हैं अब पुरी स्लाइज जो है जो चौबीस चाप चीस फंदे जितने भी आपके पास चौबीस फंदे हैं उन्हें हम इस तरह से ओल्टा बोन करके कम्प्लीट करेंगे और उल्टी तरब से पूरी रो फंदों की उल्टी बनाएंगे पूरे फंदे जो है हम उल्टे बोन के कम्प्लीट करेंगे सीधी साइड में फिर से आपको बताऊंगी फिर से हमने फंदों को डिक्रीस करना है तो इसके बाद पूरी रो जो है उल्टी बुन लेती हूँ फिर आगे आप से मिलती हूँ अब देखिए फ्रेंट्स फिर से हमने 24 बंदे जो है उल्टे बुन लिए देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, चेस, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा 24 बंदे हमने उल्टे बुनिये फिर से हमने जो है दो का एक करना है सीदी साइड से दो का एक, दो का एक, फिर दो का एक, जितने भी रिजाइन वाले फंदे हैं उनमें ही हमने डिक्रीजिंग करनी है इस तरह से दो का एक, फिर लास्ट में दो का एक, फिर बाकी बचे हुए फंदों को हम इस तरह से उल्टा बोनेंगे इस साइड से भी और दूसरी साइड से पूरी रो उल्टे फंदों की बनाएंगे आप देखिए फ्रेंड्स मैंने दो बार जो है इन फंदों को घटा लिया है अब देखिए हम एक नए तरीके से सोक्स बना रहे हैं तो आप मैं इसमें छोटा सा एक डिजाइन डालोंगी एक लाइन इस तरह से एक फंदा बनाया एक एक फंदा उतारा एक उल्टा बनाया अब जो तीन फंदे हैं इस फंदे को इसके उपर से उतार दिया और ऐसे फिर इसके तीन फंदे बना लिए देखिए क्यों हो गया फिर एक उल्टा ध्यान से दिखिए इस फंदे को इसके उपर से उतारा दो फंदे रहेगे हमारे तो दो को फिर से तीन में कनवर्ट करना है दो को इस तरह से जाली डालके तीन बने फिर एक उल्टा फिर इस फंदे को ऐसे उतार दिया फिर एक बना एक जाली बनाई दूसरा बन दिया, तो तीन फंदे के हमारे तीन फंदे आ जाएंगे, इस तरह से एक शोटा सा जो है, एक लाइन डिजाइन की मैं, डाल रही हूं, फिर एक फंदा उल्टा, इससे के होगा, जो सौक्स है, और भी खूबसूरत लगेगी, जैसे, एक फंदा उल्टा, फिर तीन को इस तरह से किया, फिर एक उल्टा, फिर धागा पीशे, तीसरे को इस तरह से, तो इस तरीके से हमने जो है, अपने पूरी लाइन इसी डिजाइन को कॉंटिन्यू करते हुए बनानी है, देखे, इस तरह से, कि आप, दूसरी साइड आ जाएए, दूसरी साइड से पूरी रोह हम, उल्टे वंदों की बनाएंगे, यह जो सीधा फंदा बीच में लिया था हमने दूसरी साइड से उल्टा उसे हम इस तरफ से सीधा बनाएंगे तीन फंदे मतलब की उल्टे और एक सीधा आएगा इसके बाद है इस तरह से एक सीधा तीन फंदे उल्टे फिर एक सीधा तो इस तरह के से पूरी रो जो है हमारी कम्प्रीट हो जाएगा अब देखिए इसके बाद जो है इस डिजाइन को बंद करेंगे फिर से इसी तरीके स कि दो को एक अठा बना कि एक स्लाई हम जो है तीन सीधे और एक उल्टे का बना देते हैं पहले तीन सीधे एक उल्टा नॉर्मल जैसे हम बनाते हैं तीन फंदे सीधे डिजाइन वाले और एक उल्टा फिर तीन सीधे एक उल्टा उल्टा और इसके बाद एक स्लाई फिर हम जो है उल्टे फंदों की बनाएंगे आप देखिए फ्रेंट्स सीधी साइड से तो तीन फंदे हमने सीधे और एक उल्टा बना लिया अब देखिए रॉंग साइड से फिर हम डिजाइन को बदलेंगे फिर इस तरह से बनाएंगे इस फंदे को जैसे हमने पहले सीधी साइड से किया आप उल्टी साइड से करेंग क्योंकि हमने design को ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है इस तरह से फिर एक फंदा सीधा फिर तीन में से पीशे वाले फंदे को उपर से पल्टेंगे इस तरह से उल्टी साइट से भी बन जाएगा design सीधी साइट से भी बन जाएगा अगर आप एक स्लाई और बनाना चाहते हैं तो उसमें एक स्लाई और बना लीजिए सीधी साइट से इस तरह से इस डिजाइन को बना लीजिए तो देखें ये डिजाइन कुछ इस तरह से आ जाएगा फिर इसको इसके उपर से पल्टा एक फंदा सीधा क्योंकि फंदे हमने गटाने नहीं है तो एक फंदा हम जाली की साहिता से बना लेंगे जो हमने उपर से उतारना है फंदा वो इस तरह से करके बना लेंगे फिर एक फंदा सीधा फिर इसको पल्टा एक बुना फिर एक जाली बनाई दूसरा बुन दिया तो मतलू कि जो फंदा हमारा घटा वह हमारा जो है जाली से बढ़ जाएगा इस तरह से एक फंदा बना फिर जाली बनाई फिर दूसरा बन दिया फिर सीधा फिर इसको इसके उपर से पल्टेंगे एक फंदा बनाएंगे फिर जाली बनाएंगे फिर एक फंदा बनाएंगे फिर फंदा सीधा जाएगा तो इस तरीके से पूरी रोग हम बना लेते हैं फिर उसके बा राइट साइड से जो है उल्टी रो बनाएंगे लेकिन जो जाली बनी है हमारी इससे जाली नहीं बनाएंगे इस तरह से गुमा के फंदा बना लेंगे क्योंकि जहां पर जाली हमने बनानी नहीं है तो इस तरह से गुमाएंगे और इसे अंदर की तरफ से बन देंगे इस तर किसे हैं अगर हम दूसरी तरह से बुन लेंगे तो हमारी जालियां जो बन जाएंगी इस तरह से इसको गुमा लेंगे ताकि फंदा हमारा बन सके जाली ना बने इस तरह से तो इस तरह से जो है यह हमारा डिजाइन बन गया है अब हमने यहां पर इसको बंद कर देना है इन सभी फंदों को एके करते हुए यहां से बंद करेंगे इस तरह से इस तरह से सारे फंदों को हम एक करते हुए बंद कर देंगे अब देखे यहां से ही से इस तरह से सभी फंदों को बंद करने के बाद इस तरह से करेंगे अब इसकी सिलाई करनी है अब यहां से देखे कैसे से लेंगे इसको इस तरह के से पकड़ेंगे अब देखे जो मैंने जो है इस तरह से बुना है इसको देखे इसको यहां से लेंगे एक फंदा और यहां से एक फंदा फिर यहां से लेंगे इस तरह से फिर अगला ऐसे अगर आप इस तरह से बुनाई करती हैं तो जब से लेंगे हम एक तो सिलना असान रहता है तूसरा क्या होता है कि इससे जहां पर सिलाई आती है वो पता नहीं चलेगी कहां पर हमने से सिला है इस तरह से देखें कि इस तरह से क्योंकि साथ जो है बिल्कुल से अच्छी तरह से जो है मिल जाता है यह इस तरह से देखिए कि इस देखिए बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा और यह देखिए यहां से तो इस तरह से हम यहां से यहां तक से लेते हैं और नीचे से यहां से यहां तक से लेते हैं फिर इसको पहन के बताऊंगे आपको तो देखिए फ्रेंड्स सॉक्स हमारी बिल्कुल बन करके रेडी है अगर आप इस तरह का डिजाइन नहीं चाहते हैं तो डिजाइन मत डालिए अगर आप चाहते हैं तो डिजाइन इस तरह से डिजाइन जो है डाल सकते हैं अगर आप नहीं चाहते तो उल्टी उल्टी सात और आठ नंबर पैर के लिए है ये जो डमी है मेरे पास डमी को मैंने पहनाया है ये जो है डलमी 5 से 6 नंबर के इन पैर की डमी है इस तरह से जो आ आप देख सकते हैं चैनी नुज साक्स बनी है हमारी तो आप इस तरह से इस सोक्स को बना करके रेडि कीजिए बहुत जल्दी से बनने बाली सोक्स है देखिए इस तरह से मोटी स्लाइयों से बनाई है मैंने मोटी बूल से बनाई है तो इस तरह से सोक्स जो है बनके रेडि होती है तो उमीद करती हूँ आपको पसंद आएगी इसी तरीके से आपने दूसरे बाले पैर की सौक्स भी बना लेनी है रेडी कर लेनी है सेम इसी तरीके से आप बनाएए तो बहुत ही प्यारी सी सौक्स जो है बन करके रेडी होती है तो उमीद करती हूँ आपको पसंद आएगी अगर वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर कीजिए फ्रेंट्स शेयर जरूर कीजिए अपने दोस्तों में ताकि वो भी अच्छे अच्छी सॉक्स बना करके रेडी कर सकें तरदियां आ गई हैं तो आप भी इसे बना करके अपने पैरों में पहने हैं चाहे किसी को गिफ्ट कीजिए तो इस तरह से आप जो है इस सॉक्स को बना करके रेडी कर सकते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकर को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके तो मिलत क्वारी सिरह का हुआ है sau का करना मिल एका ड़यू तो मिल बिला वाले मिल आएप और चींगर उतकर कीजिए इस जर रवी और हू पहले i kवलल सına कि आना नो चींगिए तो मेरे को जर शूलिए से रचलें juste कीज़से इस का आना पना रपको प्रेस के ऊहाँ, चुवारा प्र